हमारे साथ इसवत मौझूद है बीजेपी की नई दिली सीट से उमिदवार बासुरी सोराज जी बासुरी जी युवा चेहरा और प्रधान मंत्री की टीम में शामिल होने के लिए एक नई चुनोतियों के साथ आपको यहाँ पर मैदान में उतारा है बीजेपी ने क्या क्या चुनोती हैं आपके लिए नई दिली सीट में के एक-एक कारकरता का कि उन्होंने इस योग्य समझा कि मुझे ये उपचुनिटी दी है और हां रही बात चुनोतियों की तो मैं आपको बताऊं किसी प्रकार की चुनोती नहीं है क्योंकि भारत की जनता का है एक अटूट विश्वास है मोदी की गारंटी पर क्योंकि मोदी की गारंटी गैरंटी पूरे होने की गैरंटी है अगर आप पिछले 10 वर्ष का मोदी सरकार का कारकाल देखें तो आप देखेंगे एक विकास का कितना एक unprecedented कारे हुआ है आप ये देखें कि एक बहुती चर्मर आती हुए अर्थविवस्था 11 नंबर की economy Congress ने भाज़बा को सौपी ती 2014 में आज ये शिश्पी प्रधान मंत्री मोदी जी ने इंडिया को 5th largest economy बना दिया है और मोदी जी की गारंटी है कि मोदी 3.0 में तीसरे नंबर की economy बना देगे नई दिली सीट जहां पर मुखे मंत्री अर्विन केजरीवाल विदायक है सोमनार बार्ती को अमिद्वार बनाया है चुनोती लगेती है आप कोई सीट पर बहुत वनम्रता से कहना चाहूंगी कि बाबा सोमनाथ का आशरवाद तो मोदी जी के सर पर है सामने कोई मी सोमनाथ ख़़ा हूँ इंडिया गडवंदन इंडिया गडवंदन आप जानते है कि एक स्वार्थ पर आधारत गडवंदन है जब स्वार्थ की नीती होती है तो आप राष्ट्र खित और राष्ट्र नीती दोनों पर आप काम नहीं कर पाते और इसलिए स्वार्थ में ही आप देखिएगा कि अगडवंदन जरजर करकर भुरबरा जाएगा जिनको बीजेपी ने अपना उमीदवाद जो है वो नई दिली स्वार्थ से बना है क्यामरा परसंद अजी सिना के साथ सुचांत में दिली